हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे internship प्रोग्राम के दौरान मिलने वाली डायरी नंबर तीन की। इसके अंदर हमें सात दिवसीय अवलोकन कार्यक्रम की रिपोर्ट तैयार करनी होती है। सबसे पहले हमें विद्यालय अवलोकन की रिपोर्ट तैयार करनी है। विद्यालय का क्या नाम है, संस्था प्रधान कौन है, अवलोकनकर्ता कौन है, यानी अवलोकनकर्ता में हम अपना नाम लिखेंगे। इसके बाद कितने वरिष्ठ अध्यापक हैं, कितने प्रधानाध्यापक हैं, सहायक कर्मचारी कितने हैं, कर्मचारी कितने, इनका विवरण हम इस डायरी के अंदर लिखेंगे। इसके बाद में हमें नामांकन करना है class वाइज बच्चों का कि कितने बच्चे किस class के अंदर अध्ययनरत हैं। इसके बाद में हम देखेंगे कि क्या शिक्षण प्रभावी हो रहा है। ये सभी विद्यालय के विद्यालय से जुड़े हुए अवलोकन रिपोर्ट हमें तैयार करनी है। तो विद्यालय से जुड़े हुए सारे क्वेश्चंस इसके अंदर पूछे गए हैं, वे सभी हमें अच्छे से बताने हैं कि मिड डे मील के अंदर कैसी भोजन की व्यवस्था है, विद्यालयी नक्शा कैसा है, पुस्तकालय है तो पुस्तकालय कैसा है, अनुदानों का विवरण करना है हमें, विद्यालय में किए गए अनुदानों का विवरण इसके अंदर लिखना है, विद्यालय में इंटरनेट सुविधा है या नहीं, इस संदर्भ में हमें विद्यालय की अवलोकन रिपोर्ट तैयार करनी है। फिर बात करते हैं विद्यालय प्रतिवेदन की कि विद्यालय कितना पुराना है, इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि हमें लिखनी है, महाविद्यालय से विद्यालय की कितनी दूरी है और विद्यार्थी छात्राध्यापक छात्राध्यापिका को या छात्राध्यापक को स्वयं एक नजरी नक्शा बनाना है विद्यालय का। इसके बाद में हमें विद्यालय की रूपरेखा लिखनी है, विद्यालय में क्या क्या सह शैक्षिक गतिविधियों का आयोजन होता है, विद्यालय के संस्था प्रदान के जो कक्ष है वहाँ पर कौन कौन से संसाधन उपलब्ध हैं, ये सभी बात हमें लिखनी है कि विद्यालय के अंदर कौन कितना फर्नीचर है, कैसा फर्नीचर है, सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन कैसा किया जाता है, यह सभी हमें इसके अंदर लिखना है। फिर सांस्कृतिक कार्यक्रम के अंदर बच्चे क्या सीखते हैं सांस्कृतिक कार्यक्रम से, नोडल पर विद्यालय नोडल पर कैसा विद्यालय है, विद्यालय की स्थिति क्या है, कौन कौन सी गतिविधियाँ होती हैं, ये सभी हमें इस विद्यालय प्रतिवेदन में लिखना है। और फिर हमें लिखना है स्टाफ का विवरण कि विद्यालय में वर्तमान में कौन कौन से स्टाफ कार्यरत हैं, उन सब के बारे में हमें लिखना है। फिर इस पूरी रिपोर्ट तैयार करते वक्त हमें क्या क्या अनुभव प्राप्त हुए वह निष्कर्ष लिखना है। हमें निष्कर्ष लिखते हुए अवलोकन रिपोर्ट हमने किस प्रकार तैयार की, यह संपूर्ण जानकारी हमें इस निष्कर्ष के अंदर लिखना है। इसके बाद में हम विद्यालय की दैनिक अवलोकन रिपोर्ट तैयार करते हैं। विद्यालय की परिचयात्मक सूचना के बाद विश्लेषणात्मक अवलोकन रिपोर्ट तैयार करते हैं। क्या विद्यालय प्रारंभ निर्धारित समय पर हुआ था, यह सभी छात्राध्यापिका को या छात्राध्यापक को स्वयं विश्लेषण रिपोर्ट तैयार करनी होती है। विद्यार्थी जो आ रहे थे वे प्रसन्नचित्त थे विद्यालय आते समय, ये सभी बातें हमें नोट करनी होती हैं। ये सभी दैनिक अवलोकन रिपोर्ट तैयार करनी है बच्चों की कि बच्चे कैसे नज़र आते हैं, प्रार्थना स्थल कैसा होता है, प्रार्थना कैसे करवाई जाती है, विद्यालय में शिक्षक अनुपस्थित थे तो किस कारण से अनुपस्थित थे, ये सभी हमें इस विद्यालय की दैनिक अवलोकन रिपोर्ट के अंदर लिखना है। तो इसके बाद में आता है विद्यालय की विश्लेषणात्मक अवलोकन रिपोर्ट की कि छात्र उपस्थिति की पंजिका क्या होती है, शिक्षक उपस्थित पंजिका विद्यालय में उपस्थित है, विद्यालय की संपूर्ण जानकारी, अभिलेख का नाम और फिर इसके बारे में लिखना है। हमें कोई विशेष टिप्पणी हो तो वो भी हम इसमें कर सकते हैं। मननशील रिपोर्ट, विद्यालय की, विद्यालय के बारे में क्या पूर्व कल्पना हमने की थी और इसके बाद में हमारे विद्यालय जाने के पश्चात हमारी भावना, हमने क्या विद्यालय में अनुभव किया, ये सभी मननशील रिपोर्ट के अंदर हमें लिखना होता है। फिर आता है क्रियात्मक अनुसंधान। क्रियात्मक अनुसंधान के अंदर हमें क्रियात्मक अनुसंधान के चरण, चरणबद्ध तरीके से हमें क्रियात्मक अनुसंधान पूर्ण करना है। अंतिम में सुझाव लिखने हैं हमें और इस प्रकार से हमें संपूर्ण क्रियात्मक अनुसंधान रिपोर्ट तैयार कर अवलोकन डायरी भरनी है। धन्यवाद।